रातों रात सिर से लेकर पैर तक शरीर की सारी बीमारियों को चाट जाएगी बस ये एक चीज, और कभी नहीं होगा जोड़ों का दर्द, अनिद्रा, मोटापा, डायबिटीज, कोलेस्ट्रॉल और दिल की बीमारियां। आप हमेशा बिल्कुल स्वस्थ रहोगे। नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसे चमत्कारी नुस्खे को बनाकर दिखाऊंगा। दोस्तों जो नुस्खा आपके शरीर की बहुत सारी बीमारियों का इलाज है और दोस्तों आप इस नुस्खे को अपने घर पर ही बना सकते हैं और इस नुस्खे को बनाने में भी महज एक से दो मिनट लगेगा और आपका नुस्खा रेडी होगा और आप बहुत सारी बीमारियों से बच जाएंगे। अपने शरीर की इम्यून पावर, रोगों से लड़ने की शक्ति को भी बढ़ा देंगे। इसके अलावा भी ये नुस्खा बहुत सारी बीमारियों का इलाज है। दोस्तों सिर से लेकर पैर तक आपके शरीर की हर तरह की बीमारी को चाट जाएगा। दोस्तों इस नुस्खे की जो मुख्य सामग्री है वो है धनिया, कोरिएंडर सीड। खाने का स्वाद और महक को बढ़ाने के साथ साथ धनिया हमारे शरीर के लिए बहुत अधिक फायदेमंद है। इसके बहुत सारे फायदे हैं। दोस्तों ये पोषक तत्वों से भरा हुआ है। पोटासियम, कैल्शियम, विटामिन सी और मैग्नीशियम जैसे तत्व इसमें भरपूर मात्रा में भरे हुए हैं, जो आपके शरीर को बिल्कुल निरोगी बनाने का काम करते हैं। और दोस्तों इसके लिए आपने सिर्फ एक नुस्खा बनाना है। वैसे मैं आपको आज की वीडियो में दो नुस्खे बताऊंगा, आप इन दोनों में से किसी भी नुस्खे का प्रयोग कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। तो चलिए सबसे पहले आपको बताते हैं कि ये नुस्खा कैसे कैसे और किन किन बीमारियों में काम करेगा। यदि आपको नसों में दर्द है या नसों की कमजोरी है या कोई नस दबी हुई है या जोड़ों के दर्द की समस्या है या साइटिका या फिर स्लिप डिस्क पेन है, तो दोस्तों वो भी इससे 100% ठीक होगा। एक तो ये आपके कैल्शियम की कमी को दूर करेगा और दूसरा आपको सभी तरह के दर्द से छुटकारा दिलाने का काम करेगा। यदि आपको मोटापा है और आप अपने पेट की चर्बी को कम करना चाहते हैं तो दोस्तों तब भी आपको धनिया के बीजों को पानी में उबालकर हर रोज पीना चाहिए, क्योंकि यदि आप ऐसा करेंगे तब आपके पेट की चर्बी मक्खन की तरह पिघल जाएगी और आपका शरीर बहुत सारी बीमारियों से बचा रहेगा। यदि आपको कोलेस्ट्रॉल की समस्या है या आपकी बंद नसों को साफ करना है, आपको शरीर में कोई ब्लॉक नस है, आपको उसको खोलना चाहते हैं या दिल की बीमारियों से बचना चाहते हैं, heart blockage से बचना चाहते हैं, heart attack जैसी बीमारियों का इलाज करना चाहते हैं, दोस्तों तब भी आज की इस वीडियो का नुस्खा बहुत अधिक कारगर है, क्योंकि कोलेस्ट्रॉल की समस्या को दूर करेगा, आपकी बंद नसों को खोल देगा, heart blockage होने से रोकेगा और आपके दिल को भी मजबूत करने का काम करेगा।
आपके दिल की भी केयर करेगा। यदि आप अपने पाचन को मजबूत करना चाहते हैं जिससे कि आपको पेट में गैस, कब्ज और एसिडिटी की समस्या ना आए, तो दोस्तों तब भी ये नुस्खा बहुत अधिक कारगर है, क्योंकि ये आपके पेट की पूरी तरह से सफाई कर देगा, जिससे कि पेट के जो भी अवांछित तत्व होंगे वो बाहर निकल जाएंगे और आपका पाचन तंत्र बिल्कुल सही सही तरीके से काम करेगा और आप बिल्कुल फिट एंड फाइन रहेंगे। आपको पेट से जुड़ी कोई भी समस्या नहीं होगी। यदि आपको डायबिटीज की समस्या है और आप अपने शुगर लेवल को कंट्रोल में रखना चाहते हैं दोस्तों, तो आप जो भी आप दवाइयां ले रहे हैं उनके साथ में इस नुस्खे को भी लीजिए और ये नुस्खा आपके शुगर लेवल को कंट्रोल करने का काम करेगा और इस शुगर लेवल के साथ में जो इस बीमारी के कॉम्प्लिकेशन है आपको उन सब से भी बचाने का काम करेगा। इतना कारगर है ये नुस्खा। दोस्तों यदि आपके आपको अपने शरीर की इम्यून पावर को बढ़ाना है या फिर शरीर की गंदगी को बाहर निकालना है, शरीर से विषैले तत्वों को बाहर निकालना है, तब आपको धनिये को पानी में उबाल कर पीना चाहिए, क्योंकि धनिये को पानी में उबाल कर पीना इन चीजों का बिल्कुल कारगर इलाज है। चाहे आपको मुंह की दुर्गंध को दूर करना हो, क्योंकि धनिया सबसे अच्छा माउथ फ्रेशनर के रूप में काम करता है और आपके मूड को भी सही करने का काम करता है। दोस्तों आपके दिमाग की कमजोरी को दूर करने का काम करता है और कुछ मेरे भाइयों को नींद ना आने की समस्या होती है, उनको अनिद्रा की बीमारी होती है, तो यदि वो भी इस काढ़े का जो आज की वीडियो में आपको मैं बनाना बताऊंगा, इस काढ़े का सेवन करेंगे तो उनकी यह अनिद्रा की समस्या भी दूर हो जाएगी। पुरानी खांसी का इलाज है। और यदि आपको पेशाब खुलकर नहीं आता या पेशाब करते हुए जलन होती है, तब तो दोस्तों इससे बेहतर कोई नुस्खा नहीं हो सकता। तो चलिए आपको बताते हैं इन दोनों नुस्खों के बारे में, और वो आपकी मर्जी है कि आप कौन सा नुस्खा आजमाना चाहते हैं। धनिया हमारी मुख्य सामग्री है और दूसरी सामग्री है सौंफ, हरी मोटी सौंफ, और तीसरी आपने लेनी है मिश्री। ये तीन सामग्री आपको चाहिए नुस्खे को बनाने के लिए। तो चलिए पहला नुस्खा आपको बनाकर दिखाते हैं। दोस्तों पहले नुस्खे को बनाने के लिए आपने क्या करना है दोस्तों, रात को सोते समय आपने क्या करना है, एक गिलास पानी में एक से दो चम्मच धनिया के बीज डालकर भिगोकर रख देने हैं। और जब आप सुबह उठें तो सुबह उठकर आप इन बीजों को जिस पानी में आपने भिगोए तो उन उस पानी समेत आग पर उबलने के लिए रख दीजिए। आप उसमें एक गिलास पानी और मिला दीजिए और आपने इस पानी को तब तक उबालना है जब तक कि आपने दो गिलास पानी लिए हैं और वो उबल उबल कर एक गिलास न रह जाए। आपने देखा होगा कि मैंने भी ऐसे ही किया था। रात को इन बीजों को पानी में भिगोकर रख दिया और सुबह इस पानी को उबाल लिया और इसके साथ में थोड़ा पानी और मिला दिया। उसके बाद मैंने इस पानी को तब तक उबाला जब तक ये आधा न रह गया, और जब यह पानी आधा रह गया तो आपका ये नुस्खा रेडी है। आपने इस नुस्खे का सेवन सुबह खाली पेट करना है। आप किसी भी बीमारी में इस नुस्खे का सेवन कर सकते हैं, लेकिन यदि आपको बवासीर की समस्या है तब आपने इसमें मिश्री मिलाकर इसका सेवन करना है।
वैसे भी आप मिश्री इसमें मिला सकते हैं अपने स्वाद के लिए, पर यदि आपको बवासीर की समस्या है तब आप इसमें मिश्री मिलाकर ही इसका सेवन करें। अब जानते हैं दूसरे नुस्खे के बारे में। दोस्तों इसमें आपने क्या करना है, दो चम्मच धनिया लेना है, जैसे कि ये मैंने ले लिया। दो चम्मच के आसपास या एक चम्मच आप सौ, एक से दो चम्मच तक आप सौंफ ले सकते हैं और थोड़ी सी मिश्री अपने स्वाद के लिए आप ले सकते हैं। और इन तीनों को मिलाकर आपने कूटकर इनका पाउडर बना लेना है और आपने इसका सेवन एक चम्मच की मात्रा में इसका सेवन भी सुबह खाली पेट करना है और उसका सेवन भी आपने सुबह खाली पेट करना है। ये हो गया आपका खाली पेट का नुस्खा। लेकिन यदि आपको अनिद्रा की बीमारी है तब आपने दोस्तों हरा धनिया, सौंफ और मिश्री का सेवन, इसके एक चम्मच का सेवन आपने रात को सोते समय करना है। इससे आपको अच्छी नींद आएगी, आपकी कोलेस्ट्रॉल की समस्या दूर हो जाएगी और आपके खून को साफ करने का काम भी करेगा, आपके चेहरे पर नया ग्लो लाने का काम करेगा, जिससे आपका चेहरा खिल जाएगा। तो दोस्तों देर किस बात की है, आप भी आज से ही इन बीजों को पानी में उबालकर पीना शुरू कर दीजिए और अपने शरीर की बहुत सारी बीमारियों का इलाज कर दीजिए। दोस्तों आप इसको साधारण नुस्खा समझने की भूल ना करें, क्योंकि ये नुस्खा बहुत अधिक कारगर है और इसके बहुत सारे फायदे हैं। तो दोस्तों देर किस बात की है, आप भी अपने घर पर आज ही इस नुस्खे को बनाएं और इस नुस्खे का सेवन शुरू कर दीजिए और अपने शरीर को बिल्कुल निरोगी बना दीजिए। तो दोस्तों यह थी हमारी वीडियो। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक और शेयर जरूर कीजिए। इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का आइकॉन है उसको भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी सभी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आते रहे। धन्यवाद दोस्तों।